तो डियर स्टूडेंट, आज की यह video B A B S C B com के 5th semester यानी कि पंचम सेमेस्टर वाले स्टूडेंट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करेंगे 5th semester के co-curricular यानी कि अनिवार्य प्रश्न पत्र के एमसीक्यू टाइप के most important question and answer के बारे में। और co-curricular सब्जेक्ट को बोलते हैं analytic ability and digital awareness, जिसको हिंदी में बोलते हैं विश्लेषणात्मक क्षमता और डिजिटल जागरूकता। तो सारे क्वेश्चन इसी से संबंधित होंगे। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन और उसके आंसर की ओर। और कुछ इसी प्रकार के क्वेश्चन आएंगे। co-curricular सब्जेक्ट है, जैसे कि आप हर सेमेस्टर में देते आते हैं। क्वेश्चन ये कह रहा है कि कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला का सातवां व्यंजन है। वोवेल्स एंड आप लोग ने कॉन्सोनेंट कॉन्सोनेंट्स, ठीक है, तो वोवेल्स एंड कॉन्सोनेंट्स आपको बताना होता है। और ये क्वेश्चन फिर से समझिए, मैं आपको डिटेल से एक्सप्लेन करूंगा ताकि आपको समस्या ना हो, ठीक है। आपने A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z, ठीक है, जो ए बी सी डी में कितने अक्षर होते हैं टोटल? 26 होते हैं, ठीक है। कितने होते हैं? 26 होते हैं। और 26 में जो वोवेल्स की संख्या है वो है 5, ठीक है, और बाकी जितने हैं वो कॉन्सोनेंट्स हैं, ठीक है। क्या है? कॉन्सोनेंट्स हैं। तो ए बी सी डी में टोटल कितने अक्षर हैं? 26 हैं, जिसमें से आपके छा-, 5 हो गए, ठीक है, वोवेल्स, और बाकी के जितने भी हैं 21 वो हो गए कॉन्सोनेंट्स, ठीक है। और जो वोवेल्स हैं वो कौन-कौन से हैं? वोवेल्स होते हैं ए ई आई ओ यू, ठीक है, ए ई आई ओ यू, ठीक है, ये 5 हो गए आपके वोवेल्स, और बाकी के जितने ए बी सी डी के अक्षर हैं वो सब कॉन्सोनेंट्स में आ गए, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है कि व्यंजन, ठीक है, व्यंजन यानी कि कॉन्सोनेंट्स, ठीक है, तो आओ कौन सा आ, अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला का सातवां व्यंजन है, ये आपको बताना है, ठीक है। और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। इसका सही जवाब हो जाएगा, यानी कि सातवें नंबर पे आप देखेंगे, ठीक है, तो जी आएगा। क्या आएगा? जी आएगा। ओके, जब ए बी सी डी आप पढ़ेंगे ना तो सातवें नंबर पे जी आएगा। जैसे कि ए जो हो गया, ठीक है, ए आपका एक नंबर पे आ गया, ठीक है, ए, उसके बाद दो नंबर पे बी आ गया, तीन नंबर पे सी आ गया, चार नंबर पे डी आ गया, ठीक है, ठीक है, और आपका पाँच नंबर पे ई आ गया, और छः नंबर पे एफ आ गया, उसके बाद ई एफ, ठीक है, ई एफ, उसके बाद जी, ठीक है, जी पूछ रहा है तो सातवें नंबर पे आपका जी आ गया, ठीक है। तो ये इस तरह आपको समझना है, ठीक है। तो ये बहुत इसी तरह के कई सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, एक नहीं पूछे जाएंगे, तो इसलिए मैंने एक ही क्वेश्चन में पूरा एक्सप्लेन कर दिया ताकि इससे संबंधित जितने भी क्वेश्चन आए 8 से 10 उनका आंसर आप अच्छे कर पाएँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि अंग्रेजी वर्णमाला में पंद्रहवां अक्षर कौन सा है, तो पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो पंद्रहवां अक्षर आपको बताना है, तो पंद्रहवां अक्षर जो है वो है एन, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। आप लोग खुद ही ए बी सी डी लिख लीजिएगा जब आपको, आ, मतलब कि क्वेश्चन पेपर मिलेगा और आंसर शीट मिलेगी, तो लास्ट में लिख लेना ए बी सी डी पूरी, ठीक है। और देखते रहना, जो पूरी ए बी सी डी लिखने के बाद जो अक्षर पूछ रहा वही आपको टिक कर देना उसी हिसाब से, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि फूल को उसी तरह खिलना है जैसे आग को, जैसे कि फूल को उसी तरह खिलना होता है जैसे कि आग को, जैसे भाई फूल क्या होगा खिलेगा और आग क्या होगी जलेगी, तो सिंपल सी बात है, इसका सही जवाब हो जाएगा तीन नंबर का सा नंबर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि चाकू को उसी प्रकार काटना है जैसे कलम को, तो भाई चाकू जो है वो काटने का काम करती है और जो कलम है वो क्या करती है, तो कलम जो है उसका काम होता है लिखना, ए नम, आ नंबर सही जवाब होगा, ठीक है। डी से पहले कौन सा अक्षर आता है, ए बी सी डी अगर आप पढ़ेंगे तो डी से पहले कौन सा अक्षर आएगा वो आपको बताना, तो डी से पहले आता है सी, ठीक है। इसी तरह के प्रश्न आएंगे। अगला कि कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला का दसवां व्यंजन है, ठीक है, तो दसवां व्यंजन आपको बताना कौन सा है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, सही जवाब इसका हो जाएगा ब नंबर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि डॉक्टर मरीज के लिए वैसे ही है जैसे शिक्षक, तो भैया जो डॉक्टर होते हैं मरीज को देखते हैं, ठीक है, उनको कंसल्ट करते हैं, और जो टीचर होते हैं वो किस किन के लिए होते हैं, तो ध्यान से सुन लीजिएगा, आप लोग जान गए होंगे, ठीक है, छात्र के लिए होते हैं, छात्र और छात्राओं के लिए। अगला है कि पियानो संगीत के लिए है, वैसे ही कैनवास के लिए क्या है, तो पियानो संगीत के लिए होता है, और जो कैनवास होता है, ठीक है, वो होता है पेंट के लिए, ठीक है, पेंटिंग जो होती है पेंट के लिए होता है। मैराथन दौड़ के लिए है जैसे उपन्यास, तो मैराथन दौड़ के लिए होता है, और जो उपन्यास है, और उपन्यास जो है ये आपका आ, कहानी होती है, ठीक है, the number सही जवाब होगा। अगला है कि बिजली की गड़गड़ाहट उसी तरह है जैसे भूकंप होती है, भाई बिजली क्या करती है, गड़गड़ाहट करती है, तो भूकंप क्या करता है, तो भूकंप कम कम मतलब कंप कपी करता है, ठीक है, कंपन करता है, सही जवाब बा होगा। अगला है कि इसी तरह के प्रश्न आएंगे, देख लीजिए। अगला क्वेश्चन कि फूल पंखुड़ी जैसे है, मतलब कि फूल में क्या होती है, पंखुड़ी होती है, वैसे पेड़ में क्या होता है, तो पेड़ में होता है पत्तियां होती हैं, ठीक है। इस तरह के प्रश्न आएंगे, ध्यान रखेंगे क्योंकि सिलेबस में ही प्रश्न फंसेंगे। अगला क्वेश्चन कि किस अक्षर का उच्चारण जेड की तरह किया जाता है, ठीक है, तो अगर आप पढ़ेंगे जेड तो जेड मतलब कि जेड का उच्चारण जेड की तरह ही होगा, इसलिए सही जवाब आ नंबर होगा, ठीक है, जेड। अगला है कि फोटोग्राफर कैमरे के प्रति वैसे ही है जैसे सेफ के पास, सेफ के पास क्या यहाँ पर भरा जाएगा आपको बताना है, तो भाई फोटोग्राफर कैमरे से फोटो खींचता है, ठीक है, उसी तरह सेफ जो है उसका संबंध वो वन से है, ठीक है। अगला है कि सूर्य दिन के समान है और चंद्रमा किसके समान है, तो सूर्य भैया दिन के लिए होता है और जो चंद्रमा होती है वो सिंपल सी बात है रात के लिए होती है, ठीक है।
अगला पक्षी को उड़ना है जैसे मछली को क्या करना होता है, तो पक्षी उड़ता है और जो मछली है वो तैरती है, ठीक है, यानी कि तैरना हो जाएगा। अगला कि घड़ी समय के समान, भैया घड़ी जो होती है समय के लिए होती है, और जो थर्मामीटर होता है वो किसके लिए होता है ये आपको बताना है इन ऑप्शनों में से, ठीक है। तो जो थर्मामीटर होता है वो होता है तापमान यानी टेम्परेचर के लिए। अगला क्वेश्चन कि कौन सा अक्षर एक व्यंजन है और जे से पहले आता है, इनमें से कौन सा है वो व्यंजन है और जे से पहले ही आता है, ये आपको बताना है, ठीक है। जे सब, जे जो इंग्लिश ठीक है, अक्षर है, वर्ड्स हैं, उनसे जो पहले आता है वो बताना कौन सा अक्षर है। सही जवाब इसका बा होगा, एच आता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, जूता पैर के लिए है और जो दस्ताना वो किस चीज़ के लिए होता है, तो दस्ताना हाथ के लिए होता है, आप लोग जानते ही हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि महासागर का संबंध पानी से है तो रेगिस्तान का संबंध किससे है, तो रेगिस्तान का संबंध सिंपल सी बात है कि भैया किससे है बताइए, रेत से है। अगला है कि डब्लू के बाद वाई, डब्लू के बाद और वाई से पहले कौन सा अक्षर आता है, डब्लू के बाद और वाई से पहले कौन सा अक्षर आता है आपको बताना है। तो बीस नंबर जो क्वेश्चन इसका सही जवाब हो जाएगा सी नंबर, सा नंबर यानी कि एक्स आता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला का आठवां व्यंजन है, ठीक है। तो इक्कीस नंबर जो क्वेश्चन इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ यानी कि एच है। अगला कुत्ते को बिल्ली की तरह म्याऊं म्याऊं करनी है या भौंकना है या फुसफुसाहट करना है फिर म्याऊं करना है, क्या करना है, तो कुत्ते को बिल्ली की तरह म्याऊं म्याऊं करना है या आपको बताना है यहाँ पर क्या सही होगा, तो यहाँ पर सही होगा जो वो है भौंकना, ठीक है। भाई बिल्ली जो म्याऊं म्याऊं करेगी और जो कुत्ता वो भौंकेगा। अगला की किताबें के पन्ने वैसे ही हैं जैसे कार के, तो भाई किताब में क्या होता है पन्ने होते हैं और कार में क्या होता है, ठीक है। तो कार में जो होता है इन ऑप्शनों में से सही जवाब होगा टायर, ठीक है। हालांकि इंजन भी होता है, सीट भी होती है, लेकिन कार के लिए मेन टायर से इसका उद्देश्य रखा गया है, ठीक है। अगला कि प्रथम गणना यंत्र यानी कि किसी चीज़ को कैलकुलेट करना है तो उसके लिए सबसे पहले कौन सा यंत्र प्रयोग किया गया था, ठीक है, वो आपको बताना है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, चलिए बताइए आप सभी कमेंट सेक्शन में। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अबेकस, ठीक है। अबेकस आपने देखा भी होगा और आप लोग सर्च कर लीजिए गूगल पे, आपको अबेकस खुद ही दिख जाएगा, फोटो तो आप लोग खुद ही जानेंगे, बचपन में आपने देखा होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि किसी चीज़ को कैलकुलेट करने के लिए किया जाता था, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि कपड़े बुनने के मूल का आविष्कार किया कौन से विद्वान ने, तो कपड़े बुनने का, बुनने के लोम का जो आविष्कार किया था सबसे पहले उनका नाम बताना है, तो उस प्रमुख विद्वान का नाम है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, रामबाण है, जोसेफ जैक, ठीक है, जे कार्ड ने किया था। अगला कि आधुनिक कंप्यूटर के जनक कौन है, यानी कि फादर ऑफ कंप्यूटर कौन है, बहुत ही रामबाण क्वेश्चन है, सभी लोग जानते होंगे, नहीं जानते तो सुन लीजिए, चार्ल्स बेबेज जी, बा नंबर सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है कि द्वितीय पीढ़ी के कंप्यूटर के प्रोग्राम लिखे जाते थे किस लैंग्वेज में, यानी कि कंप्यूटर की में देखी जाए तो चार पीढ़ी है और उसके बाद पांचवी भी ऐड कर दी गई है, ठीक है। लेकिन धीरे धीरे करके कंप्यूटर का आविष्कार हुआ। पहली पीढ़ी में बड़े कंप्यूटर थे, फिर दूसरी पीढ़ी में उस चीज़ को कम किया गया, साइज़ कम किया गया, ठीक है। इसी तरह धीरे धीरे आज आप लोग देखते हैं कि एक छोटा सा कंप्यूटर आ गया जो कि एक मुश्किल से एक मान के चलते हैं दो बुक के बराबर, ठीक है। और छोटे छोटे मोबाइल आ गए हैं। और पहले क्या था, जब सबसे पहले कंप्यूटर बनाया गया था ना, वो एक कमरे के बराबर था, ठीक है, दस बाई दस ऐसे कुछ कमरा था, ठीक है, और इतना बड़ा कंप्यूटर था। तो धीरे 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 करके उनके छोटे छोटे पुर्जे किए गए, साइज कम किया गया, ठीक है, और आज देखिए कितने छोटे छोटे हो गए। तो उसी तरह बताया जा रहा है कि द्वितीय पीढ़ी में पीढ़ी में जो कंप्यूटर के प्रोग्राम थे वो किस लैंग्वेज में लिखे जाते थे। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है आप सभी के लिए, ब नंबर सही जवाब होगा, असेंबली भाषा में लिखे जाते थे। अगला क्वेश्चन है कि आईसी का प्रयोग किया गया है किस चीज़ के लिए? आईसी का पूरा नाम होता है इंटीग्रेटेड सर्किट, ठीक है। तो आईसी का जो प्रयोग हुआ है वो इन पीढ़ियों में से कौन सी पीढ़ी में यूज किया गया है, ठीक है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है, तृतीय पीढ़ी में इसका यूज किया गया था। अगला क्वेश्चन कि ट्रांजिस्टर भी एक, ठीक है, आ, मतलब कि पुर्जा है और ट्रांजिस्ट जो ट्रांजिस्टर मतलब ट्रांजिस्टर है इसमें प्रयुक्त अर्धचालक जो है वो कौन है? तो ट्रांजिस्टर में प्रयुक्त अर्धचालक जो है वो है सिलिकॉन का बना होता है, ठीक है। अगला है कि माइक्रो प्रोसेसर में कौन सी तकनीकी है, कौन सी टेक्नोलॉजी है? तो माइक्रो प्रोसेसर में जो टेक्नोलॉजी होती है वो होती है वी एल एस आई, ठीक है, बी नंबर सही जवाब होगा, बा नंबर। अगला है कि एकर्ट तथा मुचली ने आविष्कार किया है, प्रमुख विद्वान है, ठीक है, इन्होंने किस चीज़ का आविष्कार किया आपको बताना है। तो एकर्ट और जो मुचली है इन्होंने आविष्कार था किया था यूनिवेक का, सही जवाब आ होगा। अगला क्वेश्चन है कि जैकार्ड ने लूम का प्रयोग किया, जैकार्ड ने लूम का प्रयोग किया जाता था किस चीज़ के लिए? जैकार्ड ने लूम का जो प्रयोग है वो किस चीज़ के लिए करते थे? जैकार्ड प्रमुख विद्वान है, ठीक है। तो ये प्रयोग करते थे या फिर इस चीज़ का प्रयोग किया जाता था, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। अंक गणितीय गणना करने के लिए, सारणीय उत्पन्न करने के लिए और कपड़ों को डिजाइन के पैटर्न में, इन सभी में यूज किया जाता था, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर द. अगला कि तृतीय पीढ़ी का समय काल कितना है, मतलब कब से कब तक के समय को तृतीय पीढ़ी कहा गया है या थर्ड जनरेशन कहा गया है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है बा नंबर, ठीक है, यानी कि सन उन्नीस सौ चौंसठ से उन्नीस सौ पचहत्तर का जो समय रहा है वो तृतीय पीढ़ी का रहा है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि ब्लेज पास्कल की एंडिंग मशीन को क्या कहते हैं, ठीक है, तो इसको कहा जाता है पास्कलाइन, ठीक है, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला कि जन गणना के लिए पंच कार्टों का प्रयोग किया गया था, ठीक है, ये आपको बताना है कि जनगणना के लिए पंच कार्डों का यानी कि किसी चीज़ को कैलकुलेट करना हो, जन यानी कि लोगों की गणना करना है कितनी जनसंख्या है, ठीक है, तो उसके लिए पंच कार्डों का प्रयोग किया गया था किसमें, ये आपको बताना है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, होलेरिथ सेंसस टेबुलेटर में, ठीक है, इसका सही जवाब हो जाएगा आ नंबर। अगला है कि पूर्ण रूपेण स्वचालित गणना करने का प्रथम यंत्र कौन था? तो पूर्ण रूपेण स्वचालित यानी कि इंस्ट्रक्शन देने के बाद वो चल जाए, ठीक है, उस गणना कर ले, कैलकुलेट कर ले, तो प्रथम यंत्र कौन था? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, automatic sequence controlled calculator mark one, ठीक है, सही जवाब इसका आ होगा। अगला कि प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रयुक्त होता था क्या, यानी कि पहले पीढ़ी के जो कंप्यूटर थे उसमें किस चीज़ का प्रयोग किया जाता था इस इन ऑप्शनों में से, ठीक है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया जाता था, सही जवाब बा होगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन कौन सा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि बाइनरी कोड को क्या कहते हैं? तो बाइनरी कोड को ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है, आता है, कई बार आ चुका है, मशीनी भाषा बोला जाता है, सही जवाब दा होगा, ध्यान रखेंगे दा। अगला है कि सबसे पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर कौन था इन ऑप्शनों में से? तो सबसे पहला इलेक्ट्रॉनिक जो कंप्यूटर था वो था ए बी सी, ठीक है, सही जवाब होगा सा नंबर। अगला कि किचन कंप्यूटर का प्रयोग किया जाता है किस चीज़ के लिए? तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा, रसोई के लिए, ठीक है। अगला कि निर्देशों का समूह क्या कहलाता है, यानी कि इंस्ट्रक्शंस जो होते हैं उनका ग्रुप जो होता है उस चीज़ को क्या कहा जाता है? तो उस चीज़ को कहा जाता है प्रोग्राम, ठीक है। प्रोग्राम में बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस होते हैं, ठीक है, और निर्देशों को समूह को प्रोग्राम कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि कंप्यूटर एक मशीन है, इसलिए यह क्या करता है? तो कंप्यूटर एक मशीन है, इसलिए यह मानव की तरह अधिक कार्य करने से थकता नहीं है, ठीक है, क्योंकि इसमें मशीनरी चीज़ें जब तक लाइट उसको देंगे, कनेक्शन देंगे, तब तक वो चलता रहेगा, ठीक है, वो थकता नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि कंप्यूटर मतलब मनुष्य की तरह नहीं थकता है, कंप्यूटर एक ऐसा सिस्टम है, कौन सा सिस्टम है? तो कंप्यूटर एक ऐसा सिस्टम है जो हमारी कार्य क्षमता में वृद्धि करता है, उच्च गुणवत्ता प्रदान करता है, सही परिणाम द्रुत गति में प्रदान करता है, यानी कि जल्दी करता है। तो ये सभी क्वालिटियाँ हैं कंप्यूटर में, इसलिए सही जवाब दा होगा। अगला कि कंप्यूटर में सीखने की क्षमता होती है फिर नहीं होती है, ठीक है, ये आपको बताना है। सही जवाब इसका हो जाएगा भाई कंप्यूटर तो सीखता है नहीं, खुद खुद कंप्यूटर की बात हो रही है, ठीक है, तो इसलिए सही जवाब नहीं नहीं है, ठीक है, तो उसको खुद से सीखने की जो क्षमता है वो नहीं है उसमें, ठीक है, क्योंकि वो इंसान तो है नहीं। अगला क्वेश्चन है कि किसी क्रिया के लिए तथ्यों एवं अंकों को एक स्थान पर सुव्यवस्थित रूप से एकत्र करना क्या कहलाता है, ठीक है, तो इस प्रोसेस को कहा जाता है आंकड़े, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि सही निर्णय लेने के लिए आवश्यक है क्या? तो सही निर्णय लेने के लिए आवश्यक है सही गणना, सही आंकड़े, सही सूचना, ठीक है। अगर आप किसी चीज़ का कैलकुलेशन सही चाहते हैं तो आपके आंकड़े, गणना और सूचना सही होनी चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कैलकुलेटर की स्मृति यानी कि जो मेमोरी है वो कौन सी है? तो कैलकुलेटर की जो मेमोरी होती है, ध्यान रखेंगे प्रमुख प्रश्न है एग्जाम के लिए, ठीक है, वो होती है सीमित आंतरिक स्मृति, यानी कि सही जवाब इसका हो जाएगा आ नंबर। अगला कि आकार के आधार पर कंप्यूटर होते हैं कितने प्रकार के? तो आकार के आधार पर जो कंप्यूटर होते हैं वो होते हैं चार प्रकार के, ठीक है। कितने प्रकार के? चार प्रकार, चार प्रकार के। सा नंबर सही जवाब। अगला कि भौतिक राशियों की गणना में प्रयुक्त होते हैं क्या? तो भौतिक राशियों की गणना में जो प्रयुक्त होते हैं वो होते हैं एनालॉग कंप्यूटर, बा नंबर सही जवाब। अगला कि मिनी कंप्यूटर को एक साथ प्रयोग कर सकते हैं कितने व्यक्ति? तो जो मिनी कंप्यूटर होता है उसको एक साथ करीब करीब रिकॉर्ड के मुताबिक बताया गया है कि चौंसठ व्यक्ति प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। अब आप लोग इंटरनेट पे भी सर्च कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन कि भारत में विकसित सुपर कंप्यूटर कौन सा है? तो भारत में जो विकास किया गया है जिस चीज़ जो उनसे कंप्यूटर का, सुपर कंप्यूटर का, उसका नाम है परम, ठीक है, टेन थाउजेंड। सही जवाब दा होगा। बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। अगला कि कम कीमत के कंप्यूटर कौन से हैं इन ऑप्शनों में से? तो सबसे कम कीमत के जो कंप्यूटर हैं इन ऑप्शनों में से वो है माइक्रो कंप्यूटर, ब नंबर सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है कि वर्तमान में कंप्यूटर में कौन सी नंबर प्रणाली प्रयुक्त की जाती है? तो इस समय करंट समय में या हमेशा, ठीक है, तो वर्तमान में कंप्यूटर में जिस नंबर प्रणाली का प्रयोग किया जाता है वो है बाइनरी, हालांकि हमेशा यूज हुई है, ठीक है। आ नंबर सही जवाब होगा, टिक कर लीजिए। अगला क्वेश्चन कि हाइब्रिड कंप्यूटर जो होते हैं वो हैं जिसमें क्या आते हैं, हाइब्रिड कंप्यूटर होते हैं, मिनी कंप्यूटर होते हैं, माइक्रो कंप्यूटर होते हैं, एनालॉग कंप्यूटर होते हैं। तो कंप्यूटर कई टाइप के होते हैं। तो वही पूछा जा रहा है कि जो हाइब्रिड कंप्यूटर होते हैं वह है जिसमें पाया जाता है, क्या पाया जाता है? तो ध्यान रखेंगे इसका जो सही जवाब हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है। इसमें एनालॉग कंप्यूटर के गुण और डिजिटल कंप्यूटर के गुण दोनों पाए जाते हैं, इसलिए सही जवाब सा होगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि बिखरे हुए आंकड़ों को अंकीय रूप में एकत्रित करने पर क्रिया करने वाले कंप्यूटर को क्या कहते हैं? तो उस कंप्यूटर को कहा जाता है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, डिजिटल, डिजिटल कंप्यूटर। अगला एक सबसे अधिक प्रयोग तो होने वाला कंप्यूटर यानी सबसे ज़्यादा यूज होने वाला कंप्यूटर कौन सा है इन ऑप्शनों में से, ठीक है, तो उस कंप्यूटर का नाम है सुपर कंप्यूटर, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला क्वेश्चन है कि वैलेटाइल मेमोरी कौन सी है? तो वैलेटाइल मेमोरी आपको बताना कौन सी होती है। अगर आपने थोड़ा बहुत कंप्यूटर सीखा होगा तो आपको मालूम होगा। तो वैलेटाइल मेमोरी होती होती है कौन सी होती है, बताइए कमेंट सेक्शन में जिन जिन को मालूम है, ठीक, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, ठीक है। वो है रैम, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि रोम का अर्थ क्या होता है, यानी कि रोम का पूरा नाम क्या होता है, ठीक है। तो रोम का जो पूरा नाम होता है ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है आप सभी के एग्जाम के लिए, रीड ओनली मेमोरी, यानी कि यहाँ पे आप सिर्फ रीड कर सकते हैं, उसको कॉपी नहीं कर सकते, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कि कंप्यूटर का दिमाग कौन सा होता है? तो इन ऑप्शनों में से जो कंप्यूटर का दिमाग होता है सभी लोगों को मालूम होगा, फिलहाल जान लीजिए सीपीयू। अगला कि कंप्यूटर की एक इकाई से दूसरी इकाई तक आंकड़ों को पहुंचाने का कार्य कौन करता है? ठीक है, तो ये जो कार्य करता है उसका नाम है कंट्रोल बस, यानी कि ठीक कंट्रोल बस, जिसको आप लोग सीयू भी बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि अस्थाई स्मृति यानी कि जो अस्थाई मेमोरी होती है उसको क्या बोलते हैं? ठीक है, तो ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है एग्जाम के लिए। तो अस्थाई मेमोरी जो है वो बोला जाता है ठीक है, रोम को। ब नंबर सही जवाब। अगला है कि एक मेगाबाइट में होते हैं, यानी कि एक एमबी में कितने बिट बाइट के बी क्या होता है आपको बताना है। तो एक एमबी में बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, जान लीजिए, जो आप लोग एम बी जी बी आजकल डेटा डलाते हैं तो जान लीजिए एक एम बी में, ठीक है, एक हज़ार चौबीस के बी होती हैं। एक हम एक एम बी में एक हज़ार चौबीस के बी होती है, ध्यान रखेंगे। और रैम का पूरा नाम, अभी तक आपने रोम का पूरा नाम जाना था, अब सुन लीजिए रैम का पूरा नाम। रैम का पूरा नाम होता है रीड ओनली मेमोरी, ठीक है। RAM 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 sorry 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 sorry, ये तो उसका हो गया, ठीक है, उसका हो गया रीड ओनली मेमोरी रोम का, ठीक है। और रैम का पूछ रहा है तो रैम इस तरह लिखा जाता है इंग्लिश में, ठीक है। तो रैम आर से रैंडम, ए से एक्सेस, एम से मेमोरी, रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है। आ नंबर, द नंबर सही जवाब। अगला कि प्रविष्ट किए गए आंकड़ों पर दिए गए निर्देश के अनुसार प्रोसेसिंग की जाती है किसमें? निर्गत इकाई में, निवेश इकाई में। हालांकि क्वेश्चन बहुत कम आता है तो इग्नोर भी कर सकते हैं। सही जवाब फिलहाल इसका हो जाएगा द नंबर केंद्रीय संसाधन इकाई में। अगला कि एक बाइट में कितने बिट होते हैं, तो जान लीजिए एक बाइट में, ठीक है, सुन लीजिए, एक बाइट में आठ बिट होते हैं, ठीक है। आठ bit equality equal to one byte, ध्यान रखेंगे, बहुत ही हाई लेवल क्वेश्चन। तो आज के इस वीडियो में करीब करीब मैंने आपको पचास से साठ क्वेश्चन बताए और ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। साठ क्वेश्चन थे, ठीक है, और काफ़ी आपको इसमें से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इसी तरह हम आपके एग्जाम की तैयारी करा देंगे और ये अनिवार्य प्रश्न पत्र होता है तो इसको ज़रूर आप लोग अच्छे से तैयार करिए, ठीक है। और ये आपका अपना ही चैनल success2u सब्सक्राइब कर लीजिएगा, यहाँ पर आपको हर सब्जेक्ट की वीडियोज मिलेंगी, ठीक है। जय हिंद।